दोस्तों स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube चैनल HD कुटीर में मेरा नाम है प्यूस और आज दोस्तों हम लोग देखने वाले हैं previous year के questions अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो 2014 में ALP का जब exam हुआ था तो वहाँ पे साइकों में जो questions देखने को मिले थे वह मैं करवाने वाला हूँ क्योंकि already अगर मैं बात करूँ तो hidden test चिपे हुए घनों की संक्या और brick test eat परिछड ये मैं already करा चुका हूँ दोस्तों तो वहाँ पे अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा मैंने वहाँ पे बताया है कि कैसे time रहते जैसे मैं बात करूँ तो hidden cube के लिए आपको time कितना मिलता है दोस्तों अगर 50 question आपको मिलते हैं तो वहाँ पे time होता है आपको 10 minute का चीजा दोस्तों तो वहाँ पे मैंने बताया है जैसे कि अगर मैं बताऊं आपको 50 question में आपके पास time है 10 minute का यहाँ पर मैं बताऊंगा दोस्तों प्रिबियस एर में questions आपको मैं दिखा देता हूँ एक बार की कैसे आए हैं उसको भी मैं बताऊंगा बहुत ही अच्छे से अगर आपने पिछले classes नहीं देखें तो भी कोई problem नहीं होगी आज भी मैं बहुत ही अच्छे से बताऊंगा कै आपने accuracy maintain करनी है with speed ऐसा नहीं कि दोस्तों आपने question कर लिया और accuracy maintain नहीं हो रही है तो फिर problem हो जाती है क्योंकि इसके बाद अगर हम बात करें तो यह तीसरा section है तीसरा section में ही आपको या तो brick test मिलेगा दोस्तों या फिर hidden cube वाला मिलता है hidden cube की हम बात करें या फिर brick test की हम यह वाला मिलता है, बाद दोस्तों अभी दो section आपके बचे होते हैं, जैसे कि मैं बात करूँ yes या no test या find number वाला जो होता है वो आपको मिलता है या फिर उसके बाद similarity test यह दोस्तों मिलता है तो इसके बाद अगर concentration आपका lack हो गया तीसरे section में concentration lack कैसे होते हो दोस्तों अग आपने क्या होती है दोस्तों एक कुरेशी मेंटेन करके कोस्टन को सॉल्व करना होता है with confidence तो यह सब कुछ मैं बताऊंगा दोस्तों बहुत यह चीज़ आपने टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी है previous year questions के साथ बताऊंगा यहां से क्या होगा कि आपने बिल्कुल भी डाउट नहीं रहेगा कि previous year question कुछ और आता है बिल्कुल वैसा ही आता है जैसे मैंने बताऊ है देखिए का दोस्तों मैं जब आज बताऊंगा तो बहुत मैजा है अगर आपने देखा होगा तो आप ऐसे solve कर लोगे बहुत ही असानी से अगर नहीं भी देखा तो भी कोई problem नहीं है मैं फिर से बताऊंगा बहुत ही अच्छे से तो चलिए दोस्तों श्राट कर लेते हैं पहले question के साथ पहला question देखिए दोस्तों पहले मैं धीरे धीरे बताऊंगा पहले मैं concept बता देता हूँ क्या होता इसके पीछे concept अगर एक बार दोस्तों अगर आपको concept समझ में आ गया ना तो फिर question कैसा भी हो आप देखोगे और देखना हो within fractions of seconds आप answer करोगे तो दोस्तों यहाँ पे हम बात करें तो आप देखो जैसे यह इसमें करना क्या होता पहले आप देखो कि यह कितने का box है base से देखो आप तो 3 into 3 का है दोस्तों इसके मैं बात करूँ तो इसके तरीके बहुत लोग बताते हैं लेकिन आपने वो तरीका ध्यान नहीं देना जो मैं तरीका बता रहा हूँ आप इसको apply करके देखो अगर question solve नहीं होते हैं फिर आप बोलिएगा क्योंकि बहुत लोग बताते हैं दोस्तों तो उससे क्या होता है कि आपको लगता है ये बहुत ही tough है लेकिन ये बहुत ही असा होता है इसको solve करने का तरीका बहुत ही असान है बहुत ही असान ही सिंपलोग करेंगे आप देखिएगा तो यहां पर start कर ले दोस्तों तो यहां पर मैं बता हूँ आपको आप बेस से देखो तो three into three गया एक नजर मारनी होती है ये कोई बड़ी बात नहीं है आप देखोग प्रेक्टिस करोगे दोस्तों तो फिर देखना आप कितनी असानी से question का answer कर पाते हो और वो भी बिल्कुल सही I guarantee दोस्तों तो यहां पर आप देखो जैसे ऐसे base बना हुआ है इसी पर क्या है इसी पर एक एक cube रखा हुआ है घन रखा हुआ है तो दोस्तों इसमें करना क्या देखा और उससे नजर हटा ली और जो आपको नहीं दिखाई दे रहा है जिसमें आपको लग रहा है नहीं दिखाई दे रहा उसको आपने देखना हो तक कैसे दोस्तों मैं बताता हूँ आपको देखो आप यहां पे तो कोई डाउट नहीं यह सब आपको दिखाई दे रह या जिसमें आपको लगता है कि उसमें कुछ नहीं दिखाई दे रहा है मेरे को उस पर आपने ध्यान लगाना है तो यहाँ पर आप देखो तो यहाँ पर बिल्डिंग दोस्तों अगर हम बात करो हूँ building height की मैं बात करूँ तो वो 3 का है मतलब एक के उपर एक ऐसे cube रखा हुआ गहन रखा हुआ तो यह 3 रखा हुआ height के recording अगर हम बात करूँ तो यहाँ पर आप देखो आपको 2 दिखाई दे रहा है इस वाले building की हम बात करें तो यहाँ पर आपको 2 दिखाई दे रहा है मतलब इसके नीचे दोस्तों उपर से आप उपर से ऐसे आप यहाँ पर दिमाग में बैठा लो इसके नीचे एक है जो आपको नहीं दिखाई दे रहा है अब यहाँ पर देखो यहाँ पर भी मैं बात करूँ पहले तो एक आपको नहीं दिखाई दे रहा अब इसके पीछे दोस्तों इसी लाइन में अगर हम आगे बढ़ते हैं तो आप आगे देखो ऐसे ही लाइन होगी और आपको 2 और नहीं दिखाई दे रहा है ठीक है दोस्तों मतलब इसके पीछे दो और नहीं दिखाई दे लो तो आप इसमें क्या करोगे दो और एड करोगे अब यहां पर यह वाली line खतम हो गई इस वाली line में यह तो हमको दिखाई दे रहा था इसको दुबारा हमने देखना नहीं है इसके नीचे हमने कर लिया है अब इसके पीछे मतलब बचा है सिर्फ और सिर्फ इसके नीचे तो इसके नीचे दोस्तों आप क्या बता सकते हो दो होगा एक होगा आप तो कुछ भी नहीं बता सकते इसके नीचे दो भी हो सकता है एक भी हो सकता है तीन नहीं होगा तीन होता तो हमें दिखाई देता तो इसके नीचे दो भी हो सकता है, एक भी हो सकता है, अब आपने answer कैसे देना है, अब आपको answer देना है, according to option, अगर option की हम बात करें, तो आप यहाँ पे देखो, दो, तीन और चार, चार आपको पहले से मिल चुकी है, अगर option में दोस्तों, पांच दिया हुआ है, तो पांच सही हो जागा, अगर पांच नहीं दिया है दोस्तों, तो छै दिया होगा, दोनों में से कोई ने, कोई एक तो दिया होगा, क्योंकि यहाँ पे हम बात करें, तो या तो दो होगा, या तो एक होगा, आपको दिखाई तो नहीं दे रहा है, कोई भी नहीं बता सकता, दोस्तो इसके पीछे है ये भी हो सकता है इसके पीछे नहीं भी हो सकता है ठीक दोस्तों अगर नहीं होगा तो फिर अगले questions के हम बात कर लेते हूं, यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर दोस्टों देखो, जल्दी से कैसे solve करते हैं, यह भी मैं बताऊँगा, आपने attention बिल्कुल भी नहीं देना है, कि मैं यह नहीं बताऊँगा, कि कैसे जल्दी से solve करना है, मैं तो बहुत time लेकर संजा रहा ह इसको एक नजर में आप cancel out करो, यहाँ पर इसके नीचे देखो, एक नहीं दिखाई दे रहा है, इसके नीचे आप देखो, दो नहीं दिखाई दे रहा है, अब आपको कहीं यह तो doubt नहीं हो रहा है, कि मैं कैसे बता दे रहा हूँ, इसके नीचे दो नहीं दिखाई दे रह आपको नहीं दिखाई दे रहा है, इसका आंसर दोस्तों, कितना हो गया, चार हो गया, चो कि बहुत ही असान है, दोस्तों, अभी आपको starting में टाइम भी लग रहा होगा, तो आप परशान बिल्कुल भी नहीं होगा, आप आठ दस कोस्टन करिएगा, या मैं जैसे बता रहा ह वैसे थोड़ा सा थोड़ा patience रखिए और देख लीजिए फिर उसके बाद आपको बिल्कुल समझ में आएगा आप देखोगे diagram और answer करोगे बिल्कुल within fractions of seconds I guarantee थोड़ा सा बस patience रखिए यहाँ पर देखते हैं दोस्तों अगले questions की और तो यहाँ पर देखो यह लाइन जो है आपको सब दिखाई दे रही है यहाँ पर यहाँ पर देखो यह लाइन तो हमने देखना ही नहीं है यह तो सब कुछ दिखाई दे रहा है इस इसके नीचे मतलब इसके पीछे एक होगा इसी की तरह रखा होगा जो हमें नहीं दिखाई दे रहा तो इसका आंसर दोस्तों कितना हो गया वन प्लस वन टू जो कि बिल्कुल ही सही आंसर है ठीक है दोस्तों तो ऐसे question आप solve करोगे दोस्तों तो confidence भी आपको आएगा और ग सब कुछ आपको दिखाई दे रहे है आप देगो सब दिखाई दे रहे है और यहाँ पे भी इस line की हम बात करें तो यहाँ पे हमें सब कुछ दिखाई दे रहे है इससे तो आफनें कुछ लेना देना हुए ऑब उपर से हमने count करना है building हमें पता है दोस्तों 30 की हैं तो पिच वाली लाइन में अगर हम बात करें अगर हम बात करें ऐसे तो इसे तीन रखें सोगे ना दोस्तों। अब देखो बीच वाली लाइन में सोगनिक इầnसी सवाहbnा पों दिखाई दे रहाइं तो अब बताओ दोस्तों अब इसका आशार क्या हूँ आ शारी होगा जो कि बिल्कुल सही है, बिल्कुल गलत होने, जो स्वाल को देखो यहांपर और बात करो। रहते हैं को गलत होने का कोई चांसे नहीं है. यहाँ पर आप देखो यहाँ पर सब कुछ आपको दिखाई दे रहा है बिल्कुल clear तो यह इससे अब मतलब नहीं है हमारी मतलब यह वाली लाइन का काम खतम हो गया दोस्तों अब यहाँ पर देखो तीसरी वाली लाइन यहाँ पर मैं बात करूँ यह वाली लाइन इधर की को भी जोट लाइन जा रही है यहाँ पर भी सब कुछ आपको दिखाई दे रहा है यहाँ से भी कोई मतलब नहीं है अब आप देखो यह बीच वाली लाइन के हम बात करते हैं मतलब यह वाली तो यहाँ पे तो सब हमें दिखाई दे रहा था यह लाश वाला बॉक्स में हमें दिखाई दे रहा मतलब यहाँ पे बीच में एक बॉक्स होगा बीच में यहाँ पे एक बॉक्स होगा तो यहां पे आप देखो दो box आपको दिखाई दे रहा है, मतलब इसके नीचे एक ही box है जो आपको नहीं दिखाई दे रहा है, इसके नीचे भी तो एक ही box है जो आपको नहीं दिखाई दे रहा है, तो इसका answer कितना हो गया दोस्तों, एक, दो और तीन, क्योंकि यहां बीच होगा नहीं दिखाई दे रहा है क्यूंकि यह building दोस्तों 3 की है तो 2 हमें नहीं दिखाई दे रहा है यहां पर मैं बात करो बुल्डिंग तो यहां पर building देखो आप 4 की है building जैसे की एक, दो, तीन और इसके उपर भी एक box रखा हुआ है इसके पीछे यहाँ पर अगर में बात करों तो यहाँ पर भी तो दोस्तों तीन हमें नहीं दिखाई दे रहा है देखो आप चार के building है एक दिखाई दे रहा है मतलब तीन है जो हमें नहीं दिखाई दे रहा है क्योंकि ये वाला box जो है आपको दिखाई दे रहाए, ये नहीं दिखाई दे रहा, मतलब दो box होंगे जो आपको नहीं दिखाई दे रहा है, तो इसका जो answer होगा दोस्तों वो कितना हो जाएगा, आप बताओ, और 3, 2, 5, 6, 7 जो है इसका answer हो जाएगा जो कि बिल्कुल सही answer है गलत होने का सवाल ही नहीं है अगला question देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पर देखो यह बहुत ही असान question है दोस्तों इसका question मतलब इसको आप देख के इसका diagram तुरंत answer बता सकते हैं within fractions of seconds I hope अब तक आपको इसका answer पता चल गया होगा लेकिन मैं बता देता हूँ इसको दोस्तों देखो यह वाला जो है आपको सब दिखाई दे रहा है यह वाला भी सब दिखाई दे रहा है अब इसके नीची दोस्तों एक नहीं दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर बीच में भी तो और इसके पीछे एक मतलब इसके नीची अगर मैं बात करूँ यहाँ पर नीची एक होगा जो हमें नहीं दिखाई दे रहा है तो इसका answer देखो दोस्तों कितना हो जाएगा एक दो तीन चार और एक पांच जो कि बिल्कुल सही answer दोस्तों इसका पांच दोस्तों अगला question द जरुत है हमें बिल्कुल भी नहीं है ना इसको हमें क्यों देखेंगे इससे मतलब क्या हमें यह तो सब कुछ दिखाई दे रहा हमें हमें क्या कोजना है दोस्तों जो हमें नहीं दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर यह भी काम कतम इसका भी काम कतम और यहाँ पर यह वाली भी दोस्तों ये वाली भी line काम खतम ये भी हमें दिखाई दे रहा है अब यहाँ पे building जो है दोस्तों 4 की है अब आप इस building की हम बात करें उपर से हमें देखना है ये हमें अब तक पता चल चुका है इतनी दिर practice करने के बाद कि उपर से हमें देखना होता है जहाँ पे भी हमें doubt होता है तो यहाँ पे अगर हमें 3 दिखाई दे रहा है मतलब 1 जो हमें नहीं दिखाई दे रहा है तो इसके नीचे 1 होगा और यहाँ पे दोस्तों देखो ये building 3 की है ये वाले building 3 की है लेकिन आपको तो 2 ही दिखाई दे रहे है मतलब इसके पीछे 1 होगा और इसके नीचे 1 होगा जो हमें नहीं दिखाई दे रहा है तो इसका answer उपर से देखोगे दोस्तों तो आपको पता लग जाएगा इसके नीचे 1 होगा ठीक है दोस्तों तो यहाँ पर और यहाँ पर मैं नीचे बात करूँ दोस्तों यहाँ पर अब देखो तो यहाँ पर या तो 2 होगा या फिर 1 होगा यह कोई भी नहीं बता सकता है या नहीं भी हो सकता है तो यह कोई भी नहीं बता सकता है ठीक है दोस्तों अगर मैं 2 मानूं तो answer हो गया 4 और मैं कुछ ना मानूं दोस्तों तो हमारा answer होगा 2 ठीक है दोस्तों तो यह आप याद रखिएगा यहाँ पे आप doubt नहीं करना है question के according answer देख के option देख के आपने answer tick करना है यहाँ पे गलती हो जाती है ठीक है ठीक है दोस्तों तो यहाँ पे अगर करना गया होता है जैसे एक एक ऐसे है ना ऐसे तो इसके पीछे भी आप एक assume कर लो वो सही हो जाता है तो यहाँ पे एक दो और तीन तीन ज्यादा तर cases में आंसर इसका सही होता है ठीक है दोस्तों अगले question की बात करते हैं तो यहाँ पे आप देखो यहाँ पे यह वाली line दोस्तों बिल्कुल cancel इसको थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं दोस्तों यहाँ पे 4 question और यहाँ से मैं बताऊंगा speed भी कैसे improve करते हैं तो चलिए देखिए जो दिखाई देरा आपने cancel out किया इसको भी आपने cancel out किया अब इसके नीचे एक होगा जो आपको नहीं दिखाई देरा दोस्तों इसके नीचे दो होगा जो आपको नहीं दिखाई देरा इसके नीचे एक होगा जो नहीं दिखाई देरा और यहाँ पे नीचे एक होगा जो आपको नहीं दिखाई देरा ये वाली line भी तो आपको सब दिखाई दे रही है मतलब ये वाली line जो सीधा गई है ये भी दिखाई दे रही है, इसको भी आपने cancel out किया यहाँ पे देखो, यहाँ पे एक होगा दोस्तों यहाँ पे देखो यहाँ पे दो होगा जो इसके नीचे नहीं दिखाई दे रहा है और इसके पीछे मैं बात करूँ दोस्तों यहाँ पे बीच में तो यहाँ पे भी एक होगा जो आपको नहीं दिखाई दे रहा है तो इसका answer कितना होगे दोस्तों 4, 5, 6 जो कि बिल्कुल सही answer है यहाँ पर आप देखो यह सब कुछ आपको दिखाई दे रहा है और बीच में भी दोस्तों सब कुछ आपको दिखाई दे रहा है ये भी आपको दिखाई दे रहा है इसके नीचे एक जो के बिलकुल सही answer है इसका तो अब तो बिलकुल भी नहीं होनी चाहिए दोस्टो मैंसमज़ा चुका हूँ आपने क्या करना होता जो आपको दिखाई देता है उसको cancel out करिए, पहली नजर में, उसके बाद, जो बजता है, जहां पे भी आपको doubt होता है, आप उसको उपर से देखिए, बस इतना ध्यान रखे कि building की height क्या है, मतलब कितने घन एक के उपर एक रखे हुए, यहां पे देखिए दोस्तों, यहां पे कैसे solve करते हैं, यहां पे अगला question देख लेते हैं दोस्तों, यहां पे देखो, यहां पे भी बिल्कुल आसान question है दोस्तों, यहां पे यह सब कुछ दिखाए देर, यह previous question है, मैं बता रहा हूँ कि questions आप कैसे करोगे, 50 minute, 50 question है 10 minute में, तो वहां पे बहुत question आपको बिल्कुल ही आसान मिलते हैं, इसके नीचे एक होगा जो हमें नहीं दिखाई देरा दोस्तों, इसके नीचे भी एक होगा जो हमें नहीं दिखाई देरा, अब इसके बीच में हम बात करने दोस्तों, तो एक हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक दोस्तों, अगर एक मैंने मान लिया, तो यहां पे जो तो आप अगर यदर box एक-एक रखा हुआ है तो आप पीछे भी एक box मान के चलो, मतलब यहाँ पे एक, जैसे इसको मैं फिर से बताऊँ आपको, अगर आपने मान लिया, जैसे मान लिया जैसे दो और तीन दोनों दिया, तो आप कैसे tick करोगी, यह मैं बता रहा हूँ, तो यहाँ पे देखो दोस्तों, यहाँ पे एक आपने देखा, यहाँ पे इसके नीचे एक देखा, और इसके नीचे अगर आपने, यह जैसे एक-एक रखा हुआ है, तो आप इसके पीछे भी अगर एक मानते हो, तो इसका answer है दोस्तों तीन दोगे आप अगर तीन नहीं दिया हुआ है तो आप जो answer करोगे दोस्तों वो दो करोगे जो कि वो भी बिल्कुल सही answer है ठीक है दोस्तों तो I hope आपको मजा आया होगा और समझ में बिल्कुल आया होगा अगला question देख लेते हैं यहाँ पे आप देखो यह बिल्कुल clear है यहाँ पे सब कुछ दिखाई दे रहा है यहाँ पे भी तो सब clear है महारा तो यह भी दिखाई दे रहा है थोड़ा सा इसको ध्यान से देखिएगा दोस्तों थोड़ा सा अच्छा question है यह यहाँ पे भी आप देखो यह पीछे वाली लाइन मतलब इस लाइन की अगर हम बात करें यहाँ पे आप देखो दोस्तों आपको दो दिखाई दे रहे हैं दो घन आपको दिखाई दे रहे हैं यह भी दिखाई दे रहा आपको यह भी दिखाई दे रहा एक इसको नीचे नहीं दिखाई दे रहा है अब यहाँ पे इसके पीछे मतलब इस line में अगर आगे बढ़ते हो तो यहाँ पे बिल्कुल दोस्तों इसके पीछे इस वाले की इस वाले की अगर मैं बात कुरूँ तो बिल्कुल आप पीछे देखोगे तो पीछे भी तो दो बॉक्स रखे होंगे बिल्कुल ऐसे ही दो बॉक्स पीछे भी रखे होंगे दोस्तों दो बॉक्स वो होगे जो यहाँ पे नीचे आपको बिल्कुल मिलेंगे दो वो होगे दोस्तों तो कितना होगे दो एक तीन एक चार जो कि बिल्कुल सही आंसर है इसका ठीक है दोस्तों अब आपको समझ में आगी होगा बहुत ही अच्छे से एक बार मैं फिर इसको समझाता हूँ थोड़ा सा अच्छा कोश्चन था दोस्तों यहां पे गलती हो जाती है तो आप देखो जो बॉक्स आपको दिखाई दे रहा है वो तो मैंने पहले ही कैंसिल आउट कर दिया कोई मतलब नहीं बनता है इसके नीचे दोस्तों दो की बिल्डिंग है तो एक आपको नहीं दिखाई दे रहा है अब इसके पीछे मतलब इसके पीछे अगर हम बात करें यहां पे पीछे हम चले जाते हैं तो वहां पे भी तो दो होगा जो हमें नहीं दिखाई दे रहा है ठीक है दोस्तों दो एक तीन हो गया और यहां पे इस वाली लाइन में हमने बात करा था तो यहां पे देखो पहला दिखाई दे रहा है दूसरा दिखाई दे रहा है एक नहीं दिखाई दे रहा है मतलब इसका जो आंसर हो गया दोस्तों वो कितना हो गया चार हो गया जो कि बिल्कुल सही आंसर है ठीक है दोस्तों तो I hope आपको मज़ाया होगा और समझ में भी आया होगा ठीक है दो आपको प्रैक्टिस कैसे करनी है ये मैं बता देता हूँ दोस्तों तो आपका टेस्ट जो है दोस्तों वो कम्प्यूटर बेस्ट है तो आपने क्या करना है दोस्तों कॉपी पें बिल्कुल लेके प्रैक्ट करना है तो LP का साइको कि अगर मैं बात करूँ दोस्तों इतना पास पहुच चुक है हो साइको क्लियर करना है तो फिर आप कम्प्यूटर या PC पर प्रैक्टिस करें और टेस्ट सीरिस को जोई कर ले वहां से करें ठीक है दोस्तों और जैसे मैंने बताया दोस्तों ऐसे आप प्रिविए सेरिक कोश्चन के साथ फिर से मैं कॉंसेट बताऊंगा बहुत यह अच्छे से और आई होप आपको मजा होगा दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक करिएगा और सब्सक्राइब जरूर करिएगा बाई बाई टे करिकिए